इतना सब बोल पाऊंगा, ये सब कुछ होगा, क्योंकि लाइफ कुछ अलग दिशा से जा रही थी। जब मैं Artofliving के पथ पे आ, आने का था, आ, मैं लग, मैं पुणे में ही, मैं सोलापुर से हूँ, ठीक है। तो 1998 तब मैं पुणे में डोर टू डोर मार्केटिंग करता था, ठीक है। तो फिर उसमें लेते ना फिर <laughs> पर पक्का आपने मुझसे पहले नहीं किया होगा।
ये मैंने भी किया है डोर टू डोर।
<laughs> I am your senior in that. तब क्या हुआ 1998 में जब मैं वो डोर टू डोर मार्केटिंग करते थे वहाँ पे, तो एक किस्सा ऐसा हुआ कि कुछ महीनों तक मेरा ठीक से नहीं चल रहा था। यानी जो, यानी एक प्रोडक्ट बेचने के बाद सौ रुपए की चीज़ बेचने के बाद दस रुपए में आते थे, उसी दस रुपए में आपका आना जाना खाना पीना रहना सब कुछ उसमें रहता। तो दिन भर कभी दस बेचते, कभी बीस बेच जाते, कभी पंद्रह बीस हो जाता और कभी कुछ होता भी नहीं था। लाइफ तो ऐसी ही लगी पड़ी थी, ऐसा लगा था कि ये यही अपना लाइफ है और मुझे लगता है अभी कहाँ तक जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे ये भी पता नहीं था। आज भी, आज भी मैं जब मैं उस चीज़ को याद करता हूँ, मैंने बहुत कम बारे शेयर किया है, ठीक है ना। मैंने शेयर ही नहीं किया ऐसा समझो, क्योंकि ये स्टोरी में ना मेरी मम्मी को पता ना अनु को पता, किसी को नहीं पता। It's only me. मैं फर्स्ट टाइम मैं इस तरह से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सबके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वो सीन ऐसा था कि मैं दो दिन से खाना नहीं खाया था, तो दो दिन से ऐसे ही भटक रहे थे। तो सवेरे कुछ मेरे पास दस पंद्रह बीस रुपए थे, तो लूला, लूला नगर ऐसा कुछ तो एरिया था बीबीवाड़ी के यहाँ पे, तो वहाँ से मैंने बस लिया। बीस रुपए में जितना दूर जा सकता हूँ वहाँ पे गया, वहाँ से बस छोड़ा और फिर वहाँ, वहाँ से फिर मैं बेचते आ रहा। तो ल-, लगभग शाम के साढ़े सात आठ बज गए थे, तब तक कुछ यानी कुछ हुआ नहीं था, नथिंग हैपेंड, ठीक है। खाना भी नहीं खाया था और वो बीस किलो का <laughs> पीछे लेके चलते चलते पूरा ऐसा हो गया था। फिर वो सिर्फ उस दिन का थका नहीं, ऐसा वो जिंदगी का, जिंदगी के ऊपर ही एक उबासी आ गई, यार इसीलिए जीना है क्या, इसके लिए हम लोग आए क्या। तो इस तरह से एक तरह का गुस्सा, रोना, सब कुछ मिक्स इमोशंस चल रहा था और उसमें मैं रिटर्न चल रहा था, कुछ हो, हो, हुआ तो नहीं था, तो अभी रिटर्न तो जाना है घर पे। तो चलते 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 एक बस स्टॉप के यहाँ पे रुक गया और वो जो कंधे पे था बीस किलो का, उसको फिर नीचे रखा और ऐसे ही रो, रो रहा था। थोड़ी देर में फिर मुझे पैर के यहाँ पे कोई न्यूज़पेपर का एक फोटो दिखा, तो मैंने ऐसे फ़ोटो को उठाया तो और न जाने उस वक्त क्या सूझा, क्या समझा I really don't know but इतना तो पक्का मैं वो फ़ोटो को लेके मैं रो रहा था। मैं ज़ोर ज़ोर से मैं बोल रहा था कि अगर दुनिया में अगर कोई चीज़ है, अगर कोई गुरु इंसान, कोई महात्मा अगर है और वो इस रूप में है तो मुझे ये सब इस जंजाल से मुक्त, मुझे मुझे इससे छोड़, या तो मेरी जान छूटे या ये मुझसे छूटे, कुछ तो करो, पर मुझे अभी मुझे आपसे सहन नहीं होता और मुझे आपसे ऐसे जो भी मुझे बोलना था मैंने रोआ, मुझे आज भी वो एग्जैक्टली वर्ड्स याद नहीं, पर इतना तो जरूर था मैंने मेरे मेरे पूरे मन को खाली कर दिया, सारे कंप्लेंट गिले शिकवे जो भी थे मैं उस फोटो के साथ शेयर किया। फिर ये, फिर उसके बाद फिर मैं आया, कुछ कुछ दिनों के बाद वो छूट गया, फिर कुछ और करने लगे। तो शोलापुर में आ, मेरे एक परिचित है, ठीक है ना, जि, जिन्होंने मुझे इस पथ पे लेके आए। तो बहुत सारी चीज़ें करने के बाद, लगभग बीस इक्कीस बिजनेसेस <laughs> फ्लॉप होने के बाद, बहुत सारे चीज़ें होने के बाद, तब उसने बोला तेरे लाइफ में कुछ हो नहीं रहा तो एक काम कर, तो एक कोर्स कर। तो मैंने बोला ये कोर्स बेस मुझे मत सिखा, मुझसे कुछ होने वाला नहीं है। और मैं उनके साथ वो बैटरी वगैरह इन्वर्टर वगैरह इंस्टॉलेशन के लिए जाता था साथ में, हेल्पर बोल के, इस तरह से। और वो व्यक्ति थे कि जिन्होंने मुझे Artofliving में लेके आए, वो छोटू माडेकर, गजानन माडेकर, अपने आश्रम में जो मेंटेनेंस डिपार्टमेंट के हेड है, पिछले बीस सालों से वो आश्रम में ही है, आश्रम में ही है। तो that's the person. तो हम लोग ऐसे गांव-गांव इन्वर्टर वगैरह इंस्टॉलेशन के लिए जाते थे। तो उसने मुझे ज़बरदस्ती बिठाया और पैसा भी उसी ने भरा। <laughs> और पूरा आ, तो फिर उसने, क्योंकि पहले के अपने लीफलेट या पॉम्पलेट में ऐसा कोई गुरुदेव का फोटो नहीं रहता, बस नाम रहता था ऐसा, बेसिक कोर्स वगैरह इस तरह से, पर फोटो नहीं रहता। पर जिस दिन जिस पल मैं उस हॉल के अंदर एंट्री किया, वहां पे जब वो फोटो देखा, तब मैं एकदम अचंभित हो गया कि ऐसा लगा कि मेरी तलाश रुक गई, मेरी तलाश रुक गई। फिर मुझे एग्जैक्टली वो एकदम फ्लैशबैक की तरह मुझे वो सीन याद आ गया बस स्टॉप वाला, जिस फोटो के लेके मैं रो रहा था, <laughs> बोल रहा था, गिड़गिड़ा रहा था। फिर वो फोटो यहाँ पे कैसे, और ये इंसान को। तो जैसे फिर कोर्स शुरू हुआ, जिस तरह से सबको लगता है कि सुदर्शन क्रिया अद्भुत है, ये सब अद्भुत है, मुझे तो इन सबसे परे ऐसा लग रहा था कि कई।